ये सबसे पहली मूवी उन्नीस सौ बहत्तर में आई थी गोमती के किनारे। इस मूवी में मीना कुमारी, मुमताज और आगा लीड कास्ट में थे। इस मूवी का बजट अट्ठारह लाख था। भारत में इसने नौ लाख की कमाई की, दुनिया में सोलह लाख की कमाई की और बॉक्स ऑफिस इसे डिजास्टर करार दिया गया। अगली मूवी उन्नीस सौ चौहत्तर में आई थी हवस। इसको डायरेक्ट किया था Sawan Kumar Tak ने। इसमें अनिल धवन, नीतू सिंह, बिनू बिंदु विनोद मेहरा थे। इस मूवी का बजट पंद्रह लाख था। इस मूवी ने भारत में पचपन लाख की कमाई की, दुनिया में पिचानवे लाख की कमाई की और बॉक्स ऑफिस से हिट करार दिया गया। अगली मूवी उन्नीस सौ सतहत्तर में आई थी अब क्या होगा। इसको सावन कुमार जी ने डायरेक्ट किया था। इसमें लीड कास्ट में शत्रुघ्न सिन्हा, नीतू सिंह, असरानी थे। इस मूवी का बजट था पचासी लाख रुपए। भारत में पैंतालीस लाख की कमाई की, दुनिया में पिछहत्तर लाख की कमाई की और बॉक्स ऑफिस पर यह मूवी फ्लॉप साबित हुई। अगली मूवी उन्नीस सौ अठहत्तर में आई थी साजन बिना सुहागन। इसको सावन कुमार जी ने डायरेक्ट किया था। इसमें राजेंद्र कुमार, नूतन, विनोद मेहरा लीड कास्ट में देखने मिले। इस मूवी का बजट पैंतालीस लाख रुपए था। भारत में एक करोड़ दस लाख की कमाई की, दुनिया में दो करोड़ की कमाई की और बॉक्स ऑफिस पर इस मूवी को कमाई के अनुसार से हिट करार दिया गया। अगली मूवी आई थी उन्नीस सौ अस्सी में ओ बेवफा। इसको सावन कुमार जी ने डायरेक्ट किया था। इसमें राजेंद्र कुमार, अनिल धवन, योगिता बाली, नाजनीन लीड कास्ट में थे। इस मूवी का बजट पचास लाख रुपए था। भारत में इसने पैंसठ लाख की कमाई की, दुनिया में एक करोड़ पंद्रह लाख की कमाई की और बॉक्स ऑफिस से फ्लॉप करार दिया गया। अगली मूवी आई थी उन्नीस सौ इक्यासी में साजन की सहेली। इसको सावन कुमार जी ने डायरेक्ट किया था। इसमें राजेंद्र कुमार, नूतन, विनोद मेहरा, रेखा लीड कास्ट में थे। इस मूवी का बजट था पचास लाख रुपए। भारत में एक करोड़ पंद्रह लाख की कमाई की, दुनिया में एक करोड़ पिचानवे लाख की कमाई कमाई के अनुसार ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर इसको हिट करार दिया गया। अगली मूवी उन्नीस सौ तिरासी में आई थी सौतन। इसको डायरेक्ट सावन कुमार जी ने किया था। इसमें राजेश खन्ना, टीना मुनि, पद्मिनी कोल्हापुरे, प्राण और प्रवीण चोपड़ा थे। इस मूवी का बजट एक करोड़ पचास लाख था। भारत में कमाई की तीन करोड़ अस्सी लाख की, दुनिया में सात करोड़ तीस लाख की कमाई की और बॉक्स ऑफिस पर हिट रही। अगली मूवी उन्नीस सौ चौरासी में आई थी लैला। इसको सावन कुमार जी ने डायरेक्ट किया था। इसमें अनिल कुमार, अनिल कपूर, पूनम ढिल्लों, सुनील दत्त, प्राण, अनीता राव, योगिता बाली थे। इस मूवी का बजट नब्बे लाख था। इस मूवी ने भारत में कमाई की पैंतालीस लाख की, दुनिया में सत्तर लाख की कमाई की और बॉक्स ऑफिस से डिजास्टर करार दिया गया। अगली मूवी आई थी सन उन्नीस सौ छियासी में प्रीति। इसको सावन कुमार जी ने डायरेक्ट किया था। इसमें राजीव कपूर, पद्मिनी कोल्हापुरे लीड कास्ट में थे। इस मूवी का बजट पचास लाख था। भारत में इसने कमाई की पच्चीस लाख की, दुनिया में पैंतालीस लाख की कमाई की और बॉक्स ऑफिस से डिजास्टर करार दिया गया। अगली मूवी आई थी उन्नीस सौ सत्तासी में प्यार की जीत। इसको सावन कुमार जी ने डायरेक्ट किया था। इसमें रेखा, विनोद मेहरा, अशोक कुमार, शशि कपूर लीड कास्ट में थे। इस मूवी का बजट था पचास लाख रुपए। भारत में कमाई की तीस लाख की, दुनिया में कमाई की पचपन लाख की और बॉक्स ऑफिस पर इस मूवी को कमाई के अनुसार से फ्लॉप करार दिया गया। अगली मूवी आई थी उन्नीस सौ नवासी में सौतन की बेटी। इसको डायरेक्ट किया था सावन कुमार ने। इसमें जितेंद्र, रेखा, जयाप्रदा, सुमित सहगल लीड कास्ट में थे। इस मूवी का बजट था पचानवे लाख रुपए। भारत में कमाई की एक करोड़ नब्बे लाख की, दुनिया में कमाई की दो करोड़ पिचासी लाख की बॉक्स ऑफिस से सेमी हिट करार दिया गया। अगली मूवी उन्नीस सौ इक्यानवे में आई थी सनम बेवफा। इसका प्रोडक्शन डायरेक्शन दोनों सावन कुमार जी ने किया था। इसमें सलमान खान, चांदनी कंचन, प्राण डैनी और पुनीत इस्सर लीड कास्ट में थे। इस मूवी का बजट दो करोड़ था। भारत में कमाई की पाँच करोड़ पिछहत्तर लाख की, दुनिया में दस करोड़ बीस लाख की कमाई की और बॉक्स ऑफिस पर सुपर हिट साबित हुई। अगली मूवी उन्नीस सौ बानवे में आई थी बेवफा से वफा। इसको सावन कुमार जी ने डायरेक्ट किया था। इसमें जूही चावला, विवेक मुशरान, प्राण, नगमा, प्रेम चोपड़ा थे। इस मूवी का बजट था साठ लाख रुपए। भारत में इस मूवी ने कमाई की पैंसठ लाख की, दुनिया में कमाई की एक करोड़ पंद्रह लाख की। बॉक्स ऑफिस पर यह मूवी फ्लॉप रही। अगली मूवी उन्नीस सौ तिरानवे में आई थी खलनायिका। इसको सावन कुमार जी ने डायरेक्ट किया था। इसमें जितेंद्र, जया प्रदा, अनु अग्रवाल लीड कास्ट में देखने को मिले। इस मूवी का बजट था एक करोड़ दस लाख रुपए। भारत में कमाई की दो करोड़ नौ लाख की, दुनिया में तीन करोड़ निन्यानवे लाख की कमाई की और बॉक्स ऑफिस से सेमी हिट करार दिया गया। अगली मूवी आई थी सन उन्नीस सौ चौरानवे में चांद का टुकड़ा। इसको सावन कुमार जी ने डायरेक्ट किया था। इसमें लीड कास्ट में सलमान खान और श्रीदेवी देखने को मिले। इस मूवी का बजट था दो करोड़ पिछहत्तर लाख का। भारत में दो करोड़ छह लाख की कमाई की, दुनिया में तीन करोड़ चौदह लाख की कमाई की और फ्लॉप रही। अगली मूवी उन्नीस सौ पचानवे में आई थी सनम हरजाई। इसको सावन कुमार जी ने डायरेक्ट किया था। इसमें हिमांशु, साधिका, सिमरन लीड कास्ट में देखने को मिले। इस मूवी का बजट एक करोड़ पच्चीस लाख का था। भारत में कमाई की तिरानवे लाख की, दुनिया में कमाई की एक करोड़ उनसठ लाख की और बॉक्स ऑफिस पर यह मूवी फ्लॉप साबित हुई। अगली मूवी आई थी उन्नीस सौ सत्तानवे में सलमा पे दिल आ गया। इसको सावन कुमार जी ने डायरेक्ट किया था। इसमें अयूब खान, सादिका, मिलिंद गुंजी लीड कास्ट में थे। इस मूवी का बजट एक करोड़ पचास लाख का था। भारत में कमाई की पिचासी लाख की, दुनिया में कमाई की एक करोड़ पचपन लाख की और बॉक्स ऑफिस ये मूवी डिजास्टर साबित हुई। अगली मूवी आई थी उन्नीस सौ निन्यानवे में मदर। इसको डायरेक्ट किया था सावन कुमार जी ने। इसमें जितेंद्र, रेखा, राकेश रोशन, रणधीर कपूर लीड कास्ट में थे। इस मूवी का बजट था दो करोड़ पचास लाख का। भारत में पैंतीस लाख की कमाई की, दुनिया में बावन लाख की कमाई की और बॉक्स ऑफिस यह मूवी डिजास्टर साबित हुई। अगली मूवी सन दो हज़ार तीन में आई थी दिल परदेसी हो गया। इसको सावन कुमार जी ने डायरेक्ट किया था। इसमें कपिल झावेरी, सलोनी अश्वनी, आशुतोष राणा, मिस प्रिंस। मूवी का बजट दो करोड़ पिछहत्तर लाख था। भारत में एक करोड़ पचानवे लाख की कमाई की, दो दुनिया में दो करोड़ उनहत्तर लाख की कमाई की और डिजास्टर रही। अगली मूवी आई थी सन दो हज़ार छह में सावन the love season. इसको सावन कुमार जी ने डायरेक्ट किया। इसमें सलमान खान, कपिल झावेरी, सलोनी अश्वनी लीड कास्ट में थे। इस मूवी का बजट पाँच करोड़ था। भारत में कमाई की तीन करोड़ सैंतालीस लाख की, दुनिया में पाँच करोड़ तिरासी लाख की कमाई की बॉक्स ऑफिस फ्लॉप रही। ये इनकी लास्ट मूवी थी, इसके बाद इनकी कोई मूवी नहीं आई। तो ये अगर बॉक्स ऑफिस इनका एनालिसिस देखें तो ब्लॉकबस्टर मूवी कोई नहीं रही, सुपर हिट मूवी दो रही, हिट मूवी तीन रही, सेमी हिट मूवी दो रही, एवरेज मूवी कोई नहीं, फ्लॉप मूवी सेवन नहीं, डिजास्टर मूवी छः रही। टोटल मूवी इनकी बीस रही। इनका सक्सेस रेशियो अगर देखा जाए तो पैंतीस परसेंट रहा, जो लगभग ठीक ठाक ही रहा। तो ये Sawan Kumar Tak सर जी का बॉक्स ऑफिस एनालिसिस था। इसमें से कौन सी मूवी आपको सबसे ज़्यादा अच्छी लगी और कौन सी इनकी मूवी आपको फेवरेट मूवी रही आपकी, इस बारे में कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं।